नमस्कार, खबरों की खबर। आग में घी डालने पहुंचे rahulgandhi और सुधरते हालात को बिगड़ने आ रहे हैं rahulgandhi. और इसी डर से बहुत से लोग congress पार्टी छोड़कर चले जा रहे हैं। जैसे ही rahulgandhi ने कहा और एक यात्रा करेंगे, यात्रा का आतंक इतना है कि बड़े-बड़े नेता यात्रा के पहले ही congress छोड़ देते हैं। बेइज्जती नहीं करानी है, इतना अपमानित नहीं होना है, इसलिए उन्होंने यात्रा सुनते ही ऐसे उनको नर्वस हो गए, ऐसे उनको टेरर, जैसे टेररिस्ट आते हैं ना, ऐसे बौखला गए कि अब तो फिर बेइज्जती हो गई, या कोई ना कोई तो गूफ अप जरूर करेगा, पहले यात्रा में भी गड़बड़ किया था, अब फिर यात्रा में कुछ बेइज्जती हो गई, इसलिए उन्होंने पहले ही congress छोड़ दिया। बड़े-बड़े नेता congress को छोड़ रहे हैं जैसे ही उन्होंने यात्रा की घोषणा की। छोड़ना ही था तो यात्रा के पहले ही छोड़ देते हैं, थोड़ा इज्जत बची रहेगी। तो ये rahulgandhi भारत जोड़ो यात्रा नंबर 2 करने आए हैं या फिर भारत तोड़ो यात्रा, मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह पूछ रहे हैं कि भाई आप गड़बड़ इलाके में हमेशा आते हैं और गड़बड़ को बढ़ा देते हैं, जहां गड़बड़ नहीं है वहां भी गड़बड़ करा देते हैं। तो यह भारत जोड़ने के लिए या भारत तोड़ने के लिए, यह पूछ रहे हैं मणिपुर के मुख्यमंत्री बीरेन्द्र सिंह। तो आग में घी डालने पहुंचे हैं, लेकिन उन्हें जहां, अ, वो सोचे थे वहां बीरेन्द्र सिंह जी ने उन्हें अनुमति नहीं दी, तो वह उस स्थान से कुछ दूर से वो यात्रा शुरू करेंगे, लेकिन मणिपुर की जिद है। हालांकि पहले यात्रा से कुछ हुआ नहीं, जो हुआ सब गुड़, गुड़ गोबर हो गया, सब गुड़ गोबर किया पिछले यात्रा में। अब फिर ये कुछ गड़बड़ करने वाले हैं, फिर उनकी फजीहत होने वाली है, फिर उनका सब कुछ सत्यानाश होने वाला है। दूसरा यात्रा जिद पकड़ के हैं, किसी ने दिमाग के क्या भर दिया है, दोस्त हैं या दुश्मन, कि यात्रा फिर से करो और फजीहत करो। और इसी डर से, इसी खौफ से कुछ बड़े-बड़े नेता उनकी यात्रा सुनकर पहले ही congress छोड़कर भाग गए। तो ये मणिपुर के मुख्यमंत्री ने पूछा, भाई ये क्या करने आए हैं? गंदी राजनीति से हट जाए तो फिर वह congress क्यों कहलाएगा? congress 1947 से आज तक किया क्या है? गंदी राजनीति के अलावा कुछ किया है? कुछ नहीं किया है। बिहार में जंगल राज है, हम्म, और कहीं पर जंगल राज, लेकिन इसको वही मणिपुर अडानी से फुर्सत नहीं, दिमाग में भूसा भरा हुआ है, कीड़ा भर गया है कि यही बोलना है। या जितना बोलते हैं उतना इनका वोट कम होता है और मोदी जी का वोट बढ़ता है, लेकिन फिर भी वही राग अलापना है। ये जिद है और ये बेवकूफ की एक जिद है। पिछले बार सब गुड़ गोबर करके आए थे, अब फिर एक और आत्मघाती फैसला बेवकूफ congress और rahulgandhi का, और इस बेवकूफी से इनका और वोट कम होने वाला है।
लेकिन इनको समझाए कौन, ये तो अपनी जिद पर रहते हैं, किसी की सुनते नहीं, और जो आसपास रहते हैं इनका सत्यानाश करने के लिए ऐसे ऐसे एडवाइस देते हैं। पता नहीं कौन rahulgandhi को ऐसे ऐसे बेकार का सुझाव देता है। किसी ने दिमाग में भूसा भर दिया, भाई अगले यात्रा, पिछला यात्रा बहुत सक्सेसफुल हुआ था, अब और एक यात्रा करो, चलो यात्रा करो, यहाँ गड़बड़ नहीं करना है। और उसने भी सोचा यात्रा शुरू कर देते हैं, तो ये राम मंदिर के इनाग्रेशन में न जाने का कुछ बहाना मिल जाएगा। तो जिद है एक और यात्रा की। हालांकि इनका कुछ फायदा नहीं होने वाला है, और नुकसान होने वाला है, और फजीहत होने वाली है, और कुछ गड़बड़ करने वाले हैं, लेकिन जिद है कि यात्रा करेंगे। क्योंकि इनके ये दुश्मन है या दोस्त समझ में नहीं आता। rahulgandhi समझते हैं ये दोस्त है, लेकिन इनके दुश्मन है। इनको ऐसे ऐसे सुझाव देते हैं कि इनको और धकेल देते हैं नीचे, और रसातल में congress चला जाता है। तो दोस्तों ने समझा दिया कि यात्रा से congress को वोट भी मिलेगा और राम मंदिर उत्सव में न जाने का बहाना भी मिल जाएगा, लेकिन दोनों नहीं हो रहा है। राम मंदिर में न जाने का फैसला एंटी हिंदू और मुस्लिम वोट यही देखा जाएगा, और वोट कुछ नहीं मिलने वाला है, वोट और कम होने वाला है। लेकिन ये किसने, किस दोस्त ने या किस दुश्मन ने समझा दिया, ये जिद पर अड़ गए और यात्रा करेंगे। पहली बार तो ज्यादा कुछ गड़बड़ किया तो इससे और भी ज्यादा गड़बड़ करके दिखाएंगे, ये जिद है। तो rahulgandhi को यह सीखना है जो बहुत बड़ी कीमत चुकाकर इंदिरा गांधी ने सीखा था कि भीड़ जुटाने से वोट नहीं मिलते। हालांकि इंदिरा गांधी के वक्त तो स्पॉन्टेनियस भीड़ जुटता था, ये तो ऑर्गेनाइजर पैसा देकर भीड़ जुटाते हैं, पैसा देकर भीड़ तो जुटा लेते हैं, लेकिन अगर पैसा न देकर स्पॉन्टेनियस भीड़ भी हो फिर भी वह वोट में तब्दील नहीं होते। ज्यादा भीड़ का मतलब ज्यादा वोट नहीं होता। इंदिरा गांधी को बहुत ही कठिन तरीके से ये सीखना पड़ा है, लेकिन rahulgandhi को ये सीखना पड़ेगा कि भीड़ का मतलब वोट नहीं होता। भीड़ तो आ जाती है पैसा लेकर, और कुछ लोग पैसा लेकर वोट आते भी नहीं है, पैसा लेकर भाग जाते हैं, आते नहीं है। लेकिन जो लोग थोड़ा ईमानदार हैं पैसा लेकर आ भी जाते हैं, लेकिन चुनाव में मोदी जी को वोट देते हैं। तो ये इनके दिमाग में भेजा में घुस नहीं रहा है। तो आलम यह है कि जैसे इन्होंने कहा यात्रा शुरू करेंगे, भारतीय जना, जनता पार्टी तो खुशियां मना रही है, वहां लड्डू बंट रहे हैं, भाई rahulgandhi यात्रा कर रहा है, अब तो और कुछ वोट ऐसे ही मिल जाएगा।
ऐसे ही वोट मिल जाएगा। ये और एक यात्रा कर रहे हैं, और कुछ गड़बड़ करेंगे, और कुछ गुड़ गोबर करेंगे, और कुछ फजीहत अब congress की करवाएंगे, अब तो वोट मिलेगा। बीजेपी तो खुशियां मना रही है, लेकिन यह congress लोग मातम मना रहे हैं, यह कौन क्या करने वाला है कि राहुल फिर कुछ न कुछ बेवकूफी करेंगे, congress के वोट का और सत्यानाश करेंगे। बीजेपी खुशियां मना रहे हैं और congress के लोग सर पीट रहे हैं, दीवार पर सर ठोक रहे हैं कि क्या ऐसा डिसीजन ले लिया और एक यात्रा का, यह तो और गड़बड़ करने वाला है। तो यह है मणिपुर के मुख्यमंत्री, इसलिए बीरेन्द्र सिंह ने कहा यह भारत जोड़ो है या भारत तोड़ो। खैर भारत तोड़ो या नहीं ये तो मालूम नहीं है, लेकिन congress तोड़ो यात्रा जरूर है। पिछली बार अगर congress पूरी तरह से टूटा नहीं था, किसी भी तरह से फेविकॉल थोड़ा थोड़ा लगा दिया था, अब तो congress और टूटेगा, क्योंकि ऑलरेडी यात्रा की बात सुनकर घबराहट में जो शायद सोच रहे थे कि congress छोड़े या नहीं, वह जल्दबाजी में congress से भाग रहे हैं इनकी यात्रा सुनकर। जैसे इन्होंने कहा यात्रा करेंगे, सब भाग रहे हैं, सीनियर नेता congress छोड़कर भाग रहे हैं। तो यह congress तोड़ो यात्रा। हम फिर मिलेंगे ऐसा और वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।